Hello everyone, welcome to VidyaPath Education. This is Krishna और आज की इस वाली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रोडक्शन थ्योरी के बारे में। ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके microeconomics में और इसके एक लॉन्ग क्वेश्चन इससे हर साल पूछा जाता है। ठीक है, बेसिकली इस चैप्टर में दो थ्योरीज हैं, हम उन दोनों थ्योरीज के बारे में डिस्कस करेंगे। आज जो हम थ्योरी डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है परिवर्तनशील अनुपात नियम, या हम इसे कहते हैं law of variable proportion. ठीक है, एज you know, आपको जो भी मैं कंटेंट प्रोवाइड करता हूँ वो आपकी बुक की लैंग्वेज को और इजी बना करके मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इस पूरे चैप्टर को भी मैं आपको बहुत ही ईजिली समझाऊंगा और बहुत ही ईजी लैंग्वेज भी इस्तेमाल की गई है पूरी पीपीटी में भी और आपको जो नोट्स मिलेंगे उसमें भी। तो आप लोग ईजिली अपने नोट्स मेकिंग कर सकते हैं और अगर आप नोट्स मेकिंग नहीं करना चाह रहे हैं तो Telegram चैनल पे इसकी पीडीएफ पड़ी हुई है, जाकर के वहाँ से एज अ नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, इस पूरी वीडियो में आप लोगों को एक बात का ध्यान रखना है कि जहाँ पर हाईलाइट किया गया है उसे आप ध्यान से समझेंगे और उस टाइम जो मैं बोल रहा हूँ उसको भी ध्यान से समझेंगे और अपने नोट्स साथ ही साथ कोशिश करिए कि प्रिपेयर करिए खुद की लैंग्वेज। स्टार्ट करते हैं ये वीडियो और समझते हैं कि जो प्रोडक्शन थ्योरी है ये इसमें जो लॉ है, यानी कि इसमें जो लॉ बताया गया है कि प्रोडक्शन किस तरीके से संभव हो पाता है, या यूँ कहें कि प्रोडक्शन को करने के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं और कौन से लॉ इसमें एप्लीकेबल होते हैं, तो उन सारी चीज़ों को हम समझने की कोशिश करेंगे एक एक करके। ठीक है, सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपको ये समझना है कि जो प्रोडक्शन थ्योरी है, ठीक है, इसमें जो लॉज बताए गए हैं, जितने भी लॉ हैं इसमें, वो कह के कहते क्या हैं या उनके कहने का मतलब क्या है। ठीक है, तो लॉ ऑफ प्रोडक्शन जो है वो क्या कहता है, वो हमें अल्टीमेटली इसमें आप क्या लर्न करोगे, इस पूरे चैप्टर को पढ़ने के बाद आप क्या सीखोगे, वो चीज़ इसमें आपको समझनी है। कई बार क्या होता है, बच्चे पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं, उनको सब कुछ समझ में आ जाता है, लेकिन अगर उनसे पूरे चैप्टर को पढ़ने के बाद आप क्वेश्चन पूछो कि इस पूरे चैप्टर को पढ़ने के बाद तुमको समझ में क्या आया, या इससे तुमने जो लेसन लिया वो क्या है, इसको तुम कहाँ एप्लीकेबल कर सकते हो, रियल लाइफ में इसका एक एग्जाम्पल दिखाओ, ये चीज़, यही चीज़ जो मेन फैक्टर है कि रियल लाइफ में आप इसे कैसे जोड़ करके देखते हैं, ये आजकल के बच्चों में कमी है। ठीक है, आप लोग एज ए स्टूडेंट अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो आप लोग कोशिश करिए कि अपनी क्लासरूम में या अपने टीचर से, या अगर आप कोई ट्यूटर हायर कर रखे हैं उससे, जब भी वो कोई चीज़ पढ़ाते हैं तो आप उनसे ये पूछिए कि रियल लाइफ में मैं इसका कहाँ एग्जाम्पल सेट कर पाऊंगा, ठीक है, या इसको मैं अगर एप्लीकेबल होते देखना चाहता हूँ तो मैं कहाँ देखूंगा, क्या ऐसा करूँ जिसमें आपने जो मुझे पढ़ाया वो मुझे एप्लीकेबल होता दिखे। आपको सोच के देखो, आपने कोई ऐसी चीज़ सीख-, सीखी है जिसके पीछे आपने इतना टाइम इन्वेस्ट किया है, ठीक है, जो कि मनी से भी हार्डर कैपिटल मानी जाती है, ठीक है, टाइम को, तो आपने उतना टाइम उसके पीछे दिया है और आपको कुछ नहीं सीखने को मिला उससे।
आप बस कुछ चंद नंबरों के लिए भाग रहे हो, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जब भी कोई चीज़ पढ़ो उसे रियल लाइफ से एग्जाम्पल सेट करके देखो कि क्या है। माइंड मेकिंग में एक स्टोरी माइंड मेकिंग करो, पहले से एक स्टोरी माइंड मेकिंग करो कि यार ये ऐसा होगा, यार ऐसा देखने को मिलता है कि अब जब ऐसे करते हैं। अक्सर आजकल के जो स्कूलिंग हो रही है ना, बच्चे इतने टैलेंटेड आप देखते हो, छोटे-छोटे बच्चे इतने टैलेंटेड निकल रहे हैं, उन्हें क्या, हमारे और आपकी एजुकेशन और उनकी एजुकेशन में क्या डिफरेंस है। हमने जो पढ़ा हम उसे कभी एप्लीकेबल करने की नहीं सोचते, लेकिन उनको एप्लीकेबल कराया जाता है through activities, through, uh, curriculum activity और डिफरेंट टाइप के प्रोजेक्ट असाइनमेंट्स दिए जाते हैं। इससे क्या होता है, बच्चा उस प्रॉब्लम को अपनी रियल लाइफ से कनेक्ट करके देख पाता है कि अच्छा ये चीज़ मेरे लाइफ में हो रही है, अच्छा इसको ऐसे सॉल्व करना है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स आपके सॉल्व तब होंगे जब आप इसे रियल लाइफ में कनेक्ट करोगे। जैसे कि आज मैं लॉ ऑफ प्रोडक्शन पढ़ाने जा रहा हूँ, आपको पूरा पढ़ लोगे। अब आप में से बहुत से लोग कहोगे मैं कौन सा प्रोड्यूसर हूँ यार, मेरे को क्या इससे मतलब है, पढ़ लेना है, मैंने कौन सा जो है किसी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करना है। बट अगर आप प्रोडक्शन थ्योरी का पहला चैप्टर पढ़ो, यानी कि इंट्रोडक्शन ऑफ प्रोडक्शन, तो आप समझ पाओगे कि आप किसी भी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जो कि मॉनेटरी टर्म्स में मेजरेबल है या इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आती है, तो आप एक प्रोडक्शन कर रहे हो और आप एक प्रोड्यूसर हो। आपको पता होना चाहिए मैं एक प्रोड्यूसर हूं, आप एक प्रोड्यूसर हो, ठीक है। तो अगर आप कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहे हो तो आप एक प्रोड्यूसर हो, आप समझ रहे हो। तो कह रहा है the law of production tells what is the relation between the production of commodity and the factor of production. एक किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज का जो तुम प्रोडक्शन करते हो, उस प्रोडक्शन को जो करते हैं एक्चुअल में जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है जिसकी वजह से प्रोडक्शन हो पा रहा है, ठीक है, तो उनके और प्रोडक्शन यूनिट के बीच में क्या रिलेशन होता है, ये आपको बताता है लॉ ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। तो as we know all that there are four types of production, that is land, labour, capital and entrepreneur. ये चारों क्या हैं आपके मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है या आपके क्या हैं, ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर, इन्हीं चारों की वजह से कोई भी कैपिटल आप जब इन्वेस्ट करते हो उस पर लेबर लगाते हो, उस पर एंटरप्रेन्योर लगता है और उस पर लैंड लगती है, तब जाकर के वो प्रोडक्ट बन के तैयार होता है, ठीक है। तो बिना इन चारों में से किसी एक को गायब कर दिया जाए तो वो बिल्कुल भी आपका प्रोडक्शन प्रोसेस चल नहीं पाएगा, या यूं कहें कि प्रोडक्शन प्रोसेस को अगर आपको चलाना है तो इन चारों का होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक भी गायब हुआ तो खत्म हो जाएगा प्रोडक्शन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। जैसे मान लेते हैं ये आपकी एक पीस ऑफ लैंड है, ये लैंड है आपकी, ठीक है, ये लैंड है, ये लेबर हो गया आपका, ये आपकी कैपिटल हो गई और ये आपके एंटरप्रेन्योर हो गए। अब इनमें क्या है, इन चारों को जब जुड़ते हैं, ये ये चारों आपस में जुड़ते हैं तभी आपका प्रोडक्शन हो पाता है। इस बात का आपको ख्याल ध्यान रखना है। क्यों? अब एक चीज़ और ध्यान रख लो, मैंने यहाँ पर पीस ऑफ लैंड दिखाया है, ठीक है, एक ज़मीन का टुकड़ा दिखाया है। इससे ये बिल्कुल मत सोचना कि आ, सिर्फ ज़मीन के टुकड़े से मतलब होता है, नहीं, ऐसा नहीं होता है, सिर्फ ज़मीन के टुकड़े से मतलब नहीं होता है। आपको एक चीज़ याद रखना है, लैंड में वो सारी चीज़ें economics कहता है कंसीडर करो जो आपने, जो आपको नेचर ने फ्री में गिफ्ट कर रखी है, जैसे वाटर, ठीक है, फिर आपका एयर हो गया, ठीक है, और आपके, आपके जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं सॉइल मटेरियल्स, वो सारी चीज़ें आपको लैंड में कंसिडर करनी है, ठीक है। एक बहुत ही बेसिक और कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है क्लास में, मेरे से भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये बताओ रिवर जो होती है ये क्या होगी? आपको अगर मैं पूछूं कि रिवर क्या होती है, मतलब लैंड होती है या ये इन चारों मीन्स ऑफ प्रोडक्शन में से किस में कंसिडर की जाएगी रिवर को, तो आप बताइए रिवर किस में कंसिडर होगी, बताइए आंसर करिए आप। रिवर जो होगी आपकी ये लैंड में कंसिडर होगी, क्योंकि रिवर आपको बनाता नहीं है बल्कि ये नेचर ने हमको गिफ्ट कर रखी है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि कैनल क्या होता है, कैनाल जो होती है ये क्या होती है, ये कैपिटल होती है, लेबर होती है, या एंटरप्रेन्योर में आएगी या लैंड में आएगी? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में मुझे करना है, ठीक है। आपको इसको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में कि कैनाल जो होती है बेसिकली वो किस में आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर हम देखते हैं if we have to bring change in the production of any item then there can be two condition for that. Simple सी बात है, अगर आप किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रहे हो और उस प्रोडक्शन प्रोसेस में तुम्हें कोई डिफरेंस चाहिए या कोई चेंज लाना चाह रहे हो, ठीक है, किसी भी तरह का कोई परिवर्तन करना चाह रहे हो, तुम चाहते हो कि तुम्हारा जो प्रोडक्शन है वो किसी तरीके से बदले, तो उसको करने के सिर्फ दो ही तरीके हैं। या तो पहला तरीका क्या है आपका, when we increase the quantity of any one factor, सिर्फ याद रखना सिर्फ एक फैक्टर में चेंज करें और अदर फैक्टर्स को कांस्टेंट यानी कि स्थिर रखें। जो चार फैक्टर मैंने तुम्हें बताए हैं, अब जब भी थ्योरी मैं पढ़ाऊंगा, ज-, ज-, दोनों थ्योरी जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं, जो आपको दोनों लॉज बताने जा रहा हूं, उसमें याद रखना फैक्टर तो चार हैं, बट जब भी हम इस थ्योरी को पढ़ते हैं हम सिर्फ दो ही फैक्टर को कंसीडर करते हैं। हम ये मान के चलते हैं कि सिर्फ दो फैक्टर हैं। वो कौन कौन से फैक्टर हैं? एक है आपका कैपिटल और दूसरा है आपका लेबर। दूसरा आपका कौन सा है? लेबर। अब मान लेते हैं सिर्फ दो ही हैं, तो अगर मैं कैपिटल को क्या करूंगा, पहला फैक्टर, पहला क्या कह रहा है, पहला कह रहा है कि आप चेंजेस तभी ला सकते हो अपने प्रोडक्शन प्रोसेस में, या प्रोडक्शन का जो पूरा इंटायर प्रोसेस है उसमें आप चेंजेस तभी ला पाओगे, या तो आप अदर फैक्टर यानी अगर आप कैपिटल को फिक्स्ड रखो या कांस्टेंट रखो और लेबर के उसमें चेंज करते रहो, लेबर को बढ़ाते रहो, ठीक है। या दूसरी कंडीशन जो आपके सामने है वो ये है कि when we change or variable all the factors in a fixed proportion, या तो आप लेबर और कैपिटल दोनों को एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन में चेंज करने लगो, तब या तो आपका प्रोडक्शन चेंज होगा, या तो आपका प्रोडक्शन तब चेंज होगा जब आप एक को कांस्टेंट रखो और दूसरे को बदलते रहो। हिंदी में जैसे अगर समझे, जब हम किसी एक साधन की मात्रा में वृद्धि करें और अन्य साधनों को स्थिर रखें, जैसे कैपिटल जितनी लगी है उसको उतना ही रख, रख के फिक्स कर दो, अब लेबर को चेंज करते रहो यानी लेबर को बढ़ाते रहो, तो देखो तुम्हारा प्रोडक्शन प्रोसेस चेंज होगा, ठीक है। और या तो तुम कैपिटल और लेबर दोनों को एक फिक्स प्रोपोर्शन में, एक हम कह सकते हैं कि एक निश्चित अनुपात में, जैसे 20% 30% ऐसे बढ़ाओ, तो देखो क्या चेंजेस मिल रहा है तुमको। क्या प्रोडक्शन तुम्हारा पहले जितना यूनिट तुम कर पा रहे थे प्रोडक्शन, अब उतना कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, और अगर नहीं कर पा रहे हो तो क्या दिक्कत है, कुल मिलाकर के प्रोडक्शन पे तुम्हारे क्या इंपैक्ट पड़ा, यही तुमको देखना है इस पूरे प्रोसेस में, ठीक है। अगला पढ़ते हैं, दस Two types of changes are possible in the production. First, the above is what we call the law of variable proportion. पीछे जो एक हेडिंग बताई थी याद आ रहा है अभी, जब एक फैक्टर में चेंज करें और दूसरे और दूसरे को क्या करें, फिक्स मान के चलें, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं the law of variable proportion और लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न और रिटर्न टू अ फैक्टर। इन इस, इस पूरे सिद्धांत के तीन नाम हैं, ठीक है, law of variable proportion, law of diminishing return, law of return to a factor. तो अगर आपके क्वेश्चंस में पूछ लिया जाए law of variable proportion या रिटर्न टू अ फैक्टर दे दे या लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न दे दे, तो कंफ्यूज मत होना, तीनों एक ही हैं, ठीक है। और second condition, and we know the second situation as a return to scale. फिर से बता दे रहा हूं, ध्यान से समझ लो क्या मैं कहना चाह रहा हूं, उसको समझो। ये जो पहली वाली सिचुएशन तुमने देखी ना, ये जो पहली वाली सिचुएशन तुम्हारे सामने है, इसको आप कहते हो लॉ ऑफ Variable Proportion या law, law of return to a factor. और सेकंड वाली सिचुएशन को आप कहते हो law of return to scale, ठीक है। दो लॉ है प्रोडक्शन के। पहला लॉ ये है जब एक फैक्टर को चेंज किया जाए अदर फैक्टर कांस्टेंट रहे। जब दोनों फैक्टर या यूं कहें सभी फैक्टर्स में एक फिक्स प्रोपोर्शन में चेंज हो तो उसे कहते हैं रिटर्न टू स्केल, ठीक है। बात समझ में आ गई? अब ध्यान से समझो। तो यहां पर इस, इस पेज पे आपको यह समझाया जा रहा है कि जो अगर, अगर पहली कंडीशन दे रखी है कि किसी एक ही फैक्टर में चेंज हो रहा है, अदर फैक्टर कांस्टेंट है, तो तुरंत समझ जाना कि वहां law of Variable Proportion काम करेगा, ठीक है। दूसरी कंडीशन ये है कि जब सभी फैक्टर्स में चेंज लाया जाए तो उसमें कहा जाता है कि वो रिटर्न टू स्केल वाली कंडीशन है। अब बात ये है कि अगर हमें चेंज देखना है तो हम एक ही सिचुएशन पे, एक ही पॉइंट पे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं, एक ही पॉइंट पे या किसी एक ही पॉइंट ऑफ टाइम पे हम दोनों नहीं कर सकते कि सभी फैक्टर्स में एक बार चेंज ले, ले लें और एक बार कभी किसी एक ही, एक ही फैक्टर में चेंज करें। तो बेटा ध्यान से सुनो इस बात को। सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक, एक कोई भी इंटरप्रेन्योर है, सपोज करो आप एक फैक्ट्री के मालिक हो, आपसे मैंने कहा कि आप एक मंथ के अंदर या मान लेते पर डे की आपकी जो, अ, प्रोडक्शन है वो आप शुगर की फैक्ट्री है आपकी, पर डे आप वन थाउजेंड पैकेट्स आप बना रहे हो, ठीक है, आप one thousand packets per day produce कर रहे हो। मैं सडनली आपके पास आता हूं और मैं कहता भाई आप मुझे कल पंद्रह सौ पैकेट्स दे देना, ठीक है। ऐसी कंडीशन में बताओ तुम क्या करोगे? जाहिर सी बात है तुम कैपिटल तो तुरंत अरेंज करने की कोशिश करोगे, फिर कोशिश करोगे लेबर अरेंज हो जाए, ठीक है, कोशिश करोगे ना, लेकिन तुम सब कर नहीं पाओगे। तुम्हें कैपिटल एक दिन के लिए कोई नहीं दे, देगा और ना ही एक दिन के अंदर तुम कैपिटल अरेंज कर पाओगे। तो तुम क्या करोगे, लेबर अगले दिन कोशिश करके हायर करके प्रोडक्शन को यहां तक लाने की कोशिश करोगे। अगर तुम ले आए, ठीक है, तो पंद्रह सौ यूनिट मुझे बना के दे दोगे, और अगर तुम नहीं ला पाए तो भी जितनी भी ला पाओगे वो तो तुमने सिर्फ एक ही फैक्टर में चेंज ला करके किया ना, सारे फैक्टर्स तो चेंज नहीं कर पाए। तो ये एक चीज हमेशा याद रखो, टाइम लिमिट economics में प्रोडक्शन यूनिट में टाइम लिमिट जो डिस्क्राइब की गई है वो ये कहती है कि कोई टाइम नहीं है, लॉन्ग टर्म क्या है और शॉर्ट टर्म क्या है।
ठीक है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म को कोई परफेक्टली डिफाइन नहीं किया जा सकता कि भाई एक साल को शॉर्ट टर्म कह लो और लॉन्ग टर्म एक साल से ज्यादा को कह लो। यहां पर आपको यह ध्यान देना है कि law of variable proportion short term में लागू होता है। किस में लागू होता है? जब शॉर्ट टर्म पीरियड चल रहा हो। क्या चल रहा हो? शॉर्ट टर्म पीरियड चल रहा हो, यानी कि जब आप अपने सभी प्रोडक्शन फैक्टर्स को चेंज ना कर पाओ तो कहोगे आप कि आप शॉर्ट टर्म में काम कर रहे हो और आपके ऊपर law of variable proportion काम कर रहा है। और जब आप सभी फैक्टर्स में चेंज कर लो, सपोज करो मैं तुम्हारे पास आया, मैंने कहा भाई मुझे अगले दस साल में वन लाख क्विंटल की तुमको, अ, शुगर मुझे सप्लाई करनी है, ठीक है, तो तुम आराम से कर लोगे। तुम कहोगे भाई मेरे पास बहुत टाइम है, दस साल का टाइम दिया है तुमने, पूरे टेन ईयर्स है मेरे पास, मैं आराम से लैंड बढ़ा लूंगा अपनी, अपने लेबर को इंक्रीज कर लूंगा, अपनी कैपिटल इंक्रीज कर लूंगा, एंटरप्रेन्योर मैं खुद ही हूँ, ठीक है, तो हो सकता है मैं पार्टनर ले लूँ। यानी कि यहाँ देखने को मिल रहा है तुमको कि तुम सारे फैक्टर्स में चेंजेस कर ले रहे हो। इसका मतलब लॉन्ग टर्म में रिटर्न टू स्केल लागू होता है। ये बात बहुत ध्यान से समझना, ये किसी बुक में नहीं मिलती, ये आपको ध्यान से समझना है। रिटर्न टू स्केल आपके लॉन्ग टर्म में लागू होता है और law of variable proportion आपका शॉर्ट टर्म में लागू होता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। शॉर्ट टर्म वो है जब आप अपने प्रोडक्शन सारे फैक्टर्स को चेंज ना कर पाओ, और लॉन्ग टर्म वो है जब अपने सारे प्रोडक्शन यूनिट्स के जो भी प्रोडक्शन फैक्टर्स हैं उनको चेंज कर ले जाओ, तो रिटर्न टू स्केल है। आज हम सिर्फ law of variable proportion के बारे में जानेंगे। इट्स ओके, समझ में आ गया ना? आगे बढ़ता हूं। अब है law of variable proportion है क्या, ठीक है, समझ लेते हैं। Law of variable proportion applies when we increase one factor such as the amount of labor. मान लेते हैं कि मैं लेबर को इंक्रीज कर रहा हूं, while keeping other factors constant and observe its effect on output. Simple सी बात है, law of variable proportion क्या कहता है कि भाई आप अदर फैक्टर्स को कांस्टेंट कर लो, किसी एक फैक्टर में चेंज करो और उसका इफेक्ट देखो कि आउटपुट पे क्या पड़ रहा है। और as a result of increase in converted factor total production increase, we will call the increase in the total production as marginal physical production. और यहीं पर इसी स्टेटमेंट में यह भी बोल दिया गया कि जब तुम उस फैक्टर को चेंज करोगे तो तुम देखोगे कि तुम्हारा जो प्रोडक्शन है वो बढ़ेगा, और ये जो प्रोडक्शन तुम्हारा पर, पर लेबर, एक एक लेबर बढ़ाने से जितना प्रोडक्शन बढ़ता जा रहा है ना, वो तुम उसे क्या कहोगे, एमपीपी कहोगे। क्या कहोगे? Marginal physical production. एक एक्स्ट्रा लेबर की यूनिट हायर करने से टोटल प्रोडक्शन जितना बढ़ रहा है उसे हम कहते हैं मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन। इस बात का ध्यान रखना, अभी ग्राफ में यही यूज होने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब हम देखने पा रहे हैं कि स्टेटमेंट ऑफ लॉ क्या है। सबसे पहले हमने स्टेटमेंट लॉ के बारे में जान लिया, अब हम स्टेटमेंट ऑफ लॉ के बारे में पढ़ेंगे। स्टेटमेंट ऑफ लॉ क्या कहता है इसको ध्यान से समझो। If we keep other factors as a constant and increase only one fact-, factor of production, then total physical production TPP will first increase at increasing rate, then a constant rate and finally at a diminishing rate. अब एक बात को ध्यान से समझना, मैंने अभी पी-, पीछे एमपीपी का जिक्र किया था, याद है? एक एक्स्ट्रा लेबर की यूनिट लाने से, ऐड करने से टोटल प्रोडक्शन पे जो इंपैक्ट पड़ा, जो चेंजेस आया, उसे हम मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन कहते हैं, ठीक है, बात समझ में आ गई।
तो इस लॉ की डेफिनेशन दो पॉइंट ऑफ व्यू से दी जा सकती है, टोटल फिजिकल प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से और एमपीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से। टोटल फिजिकल प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से जब डेफिनेशन लिखोगे तो एक बात का ध्यान रखना, वहां पर तुमको ये लिखना है कि जब आप अदर फैक्टर्स को कांस्टेंट रखते हुए एक फैक्टर में चेंज लाते हो तो आपका टोटल फिजिकल प्रोडक्शन पहले इंक्रीजिंग रेट से बढ़ता है, फिर कांस्टेंट रेट से बढ़ता है और फिर फाइनल डिमिनिशिंग रेट से बढ़ता है, लेकिन तीनों कंडीशन में बढ़ता ही है। ध्यान से समझना इस बात को, कांस्टेंट रेट से ही बढ़ेगा, इंक्रीजिंग रेट से बढ़ेगा और डिमिनिशिंग रेट से बढ़ेगा, लेकिन अल्टीमेटली तीनों रेट से बढ़ ही रहा है, कम नहीं हो रहा है। बात समझ में आ गई? अब इसी की डेफिनेशन एमपीपी से, एमपीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। If we keep other factors as constant and increase only one factor of the production, the margin physical production MPP first increase then remains constant and finally diminishing. Simple सी बात है, उसमें मैंने कहा था तीनों कंडीशन में बढ़ रहा है, बट यहां मैं कह रहा हूं पहले बढ़ेगा फिर रुकेगा और फिर डाउन हो जाएगा। मैंने ये नहीं कहा कि पहले बढ़ती रेट से बढ़ेगा फिर घटती, अ, स्थिर रेट से या यूं कहें कांस्टेंट रेट से बढ़ेगा और फिर डिमिनिशिंग रेट से बढ़ेगा। मैंने कहा पहले बढ़ेगा फिर रुका रहेगा और फिर डाउन होता चला जाएगा। यहां मैं कह रहा हूं कि पहले बढ़ेगा फिर रुकेगा और फिर डाउन हो जाएगा, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पहले बढ़ती रेट से बढ़ेगा फिर कांस्टेंट रेट से बढ़ेगा फिर डिमिनिशिंग रेट से बढ़ेगा। मैं कह रहा हूं पहले बढ़ेगा फिर रुकेगा और घट जाएगा। मार्जिनल के पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप डेफिनेशन लिखोगे तो ये कहता है कि मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। एक्चुअल में होता क्या है, ये मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन की डेफिनेशन है, क्योंकि मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन को आप, अ, कंसिडर करके ये स्टेटमेंट दे रहे हो। तो इसमें ये कह रहे हो कि पहले मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन बढ़ेगा फिर कांस्टेंट हो जाएगा और फिर डिमिनिशिंग हो जा रहेगा। लेकिन जब आप टीपीपी पर बोल रहे थे तो आप कह रहे थे कि पहले टीपीपी बढ़ेगी फिर कांस्टेंट होगी और फिर डिमिनिशिंग रेट से बढ़ेगी। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर चलना स्टार्ट किए हो तो इस हिसाब से ये अभी बढ़ ही रही थी। देखो, ठीक है, बात समझ में आ गई, कोई कंफ्यूजन? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है एजम्पशंस ऑफ द लॉ। मैंने आपको economics पढ़ाते समय अपने पिछले कई लेक्चर्स में आपको ये बात बोली है कि economics में कोई ऐसा थ्योरी, कोई ऐसा सिद्धांत, कोई ऐसा प्रिंसिपल्स नहीं है जो किसी एजम्पशंस पे बेस ना हो। उसका रीजन ये है कि economics जो है ये एक आइडियल साइंस है, ये प्योर साइंस नहीं है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो की तरह इसके रूल्स जो है वो यूनिवर्सल नहीं होते, हर जगह लागू नहीं होते। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको कहूँ, ग्रेविटेशनल फोर्स आपको हर जगह देखने को मिलेगा अगर आप अर्थ पे कहीं पे भी हो। बात समझ में आ रही है? मैं आपको बता रहा हूं कि लॉ ऑफ प्रोडक्शन आपको हर जगह लागू होता नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि जो आदर्श विज्ञान होता है, आइडियल साइंस होता है, वो ये कहता है कि मेरे लॉ जो होते हैं, जो मेरे नियम कानून होते हैं, वो मेरी बाउंड्री के अंदर ही लागू होंगे और इन बाउंड्री को ही मान्यता के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? मान्यता।
इन्हीं को कहा जाता है मान्यता या एजम्पशन। एजम्पशंस क्या होती हैं, ये पूरे प्रिंसिपल को या यूं कहें लॉ को बाउंड करके रखती हैं कि इसके बाहर अगर आप गए तो लॉ काम नहीं करेगा, इसके अंदर ही काम करेगा। तो वैसे ही यहाँ पर भी हम लॉ के बारे में पढ़ लेते हैं कि ये लॉ जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हमको किन किन बातों को अपने दिमाग में रखना है। यहाँ पहला लॉ ये कहता है, आपका एजम्पशन ये है कि only one factor increase while other are kept constant. ठीक है, मैंने क्लास में ये चीज़ पढ़ाई, बच्चे इस पर कुछ नहीं बोलेंगे क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि अदर फैक्टर को कांस्टेंट रखना है। कोई बच्चा ये क्वेश्चन पूछ लेता है, सर मैं मान लीजिए चेंज कर दूँ तो क्या होगा? तो भाई चेंज करेगा ना तो ये लॉ जो है आपका ये काम नहीं करेगा। फिर मैंने बोला the various unit of variable factors are homogeneous. जो भी आप लेबर हायर कर रहे हो उनकी सारी यूनिट्स या यूं कहें हर एक लेबर होमोजीनियस यानी कि एक जैसा, एक रूप होना चाहिए। ये नहीं कि एक लेबर आपने इतना मोटा सा हायर कर लिया, ठीक है, और दूसरा लेबर ऐसा हायर कर लिया, ये दोनों लेबर, ये मोटा है ये पतला है। कहने का मतलब क्या है ना कि सारी यूनिट जितनी भी आप लेबर की यूनिट हायर कर रहे हो ना, उनमें एक रूपता, वो एक समान, उनके मतलब, अ, बॉडी या यूं कहें हाइट वेट लगभग बराबर होने चाहिए। अब बिल्कुल बराबर तो ऐसा तो है नहीं कि तुम प्रोडक्शन प्रोसेस में लेके आओगे तो कहोगे चलो पहले तुम्हारा वेट करेंगे, देखेंगे, हाइट मेजर करेंगे, ऐसा नहीं है। बट क्या होता है ना, जैसे आप हैंडीकैप लेबर को नहीं ला सकते क्योंकि अगर आपने सारे labour, a, fit, well and fit use किए हैं तो आप किसी हैंडीकैप लेबर को हायर नहीं करोगे, क्योंकि उससे होता क्या है ना कि अगर आप डिफरेंट, अ, जो है यूनिट्स को अगर यूज़ करने लगोगे जिनमें डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ हैं, तो प्रोडक्शन पे जो इंपैक्ट पड़ना चाहिए वो नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उनकी क्वालिटीज़ ऐसी है, वो अपनी क्वालिटीज़ पे प्रोडक्शन पे इंपैक्ट डालेंगे। ठीक है, तो सारी फैक्टर्स की यूनिट होमोजीनियस होनी चाहिए। Condition of the production like production method, technique, climate, condition etcetera are not changed. ठीक है, ये सारी क्या होंगी, चेंज नहीं होनी चाहिए। जैसे प्रोडक्शन का मेथड ये कहता है, प्रोडक्शन मेथड मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। प्रोडक्शन मेथड कहता है कि अगर तुमने लेबर इंटेंसिव टेक्निक अपना रखी है कि लेबर से ज़्यादा काम करा रहे हो तो तुम लेबर से ही काम कराओगे, तो मशीनरी नहीं यूज़ करोगे। टेक्निक ये कहती है कि कोई भी अगर आपने कोई टेक्निक यूज़ की है, जैसे प्रोडक्शन की बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं, उनमें से जो टेक्निक तुम यूज़ कर रहे हो किसी एक ही टेक्निक पे ही बन-, बने रहना तुमको, ये नहीं कि बीच प्रोसेस में कोई टेक्निक चेंज कर दी है, उससे फिर इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। दूसरा क्लाइमेट, क्लाइमेट का मतलब ये है कि आपके यहाँ का जो क्लाइमेट इन्वायरमेंट है, जो आपका इंटरनल इन्वायरमेंट है, जैसे आप अगर लेबर को आधे घंटे का रेस्ट दे रहे हो पूरी ड्यूटी पे, तो आप उसको आधे घंटे का रेस्ट दोगे, आप दो घंटे का रेस्ट नहीं दोगे उसको। ठीक है, अगर वो दो घंटे का रेस्ट पा जाएगा तो वो क्या होगा, अच्छा खासा रेस्ट करके आया तो हो सकता है आफ्टर रेस्ट वो और अच्छे से काम कर पाए। आपको कॉन्स्टेंटली अगर किसी चीज़ का रिजल्ट देखना है तो आपको कंडीशंस को सेम रखना पड़ेगा। समझ में आ गई बात? कई बार बच्चे इसी पे क्वेश्चन पूछने लगते हैं मेरे से क्लास में, सर हम ऐसा ना करें तो क्या होगा? भाई ऐसा अगर आप नहीं करोगे ना तो आपको जो अभी स्टेटमेंट पीछे बोला गया ना कि टोटल प्रोडक्शन पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, फिर पहले रुक बढ़ेगा फिर रुकेगा फिर घटेगा, वो नहीं देखने को मिलेगा। हो सकता है बढ़ता ही रहे, हो सकता है घटता ही रहे, हो सकता है रुका ही रहे, कुछ भी हो सकता है। बात समझ में आ गई? तो अगर आपको देखना है कि क्या होगा तो इन कंडीशंस को, इन एजम्पशंस को आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे suppose we have a hundred acre of land and the capital invested of two lakh rupees which is fixed. हम मान लेते हैं एक पीस ऑफ लैंड है हमारे पास, ठीक है, इस पे हमने क्या किया है कि हंड्रेड एकड़ की लैंड है, ठीक है, हंड्रेड एकड़ की लैंड है आपकी, ठीक है, और इस पर मैंने दो लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रखा है। कितने लाख रुपए का? दो लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रखा है। अब मैं इसको फिक्स कर दूंगा, अब ना इसमें मैं इन्वेस्टमेंट फर्दर एक रुपया भी एक्स्ट्रा नहीं लगाऊंगा, ठीक है, और ना ही पीस ऑफ लैंड को एक्सटेंड करूंगा, यानी हंड्रेड से मैं नब्बे नहीं करूंगा और ना ही मैं उसको एक सौ दस एकड़ लेके जाऊंगा। मैं इतनी ही ज़मीन पर दो लाख रुपए लगाने के बाद अब मैं क्या करूंगा, अब लेबर को बढ़ाता जाऊंगा। मैं देखता हूं कि इसको करने से टोटल क्या इंपैक्ट देखने को मिलता है, जो अगले चार्ट में तुमको दिखाया गया है। यहां पर देखो, ध्यान से समझो। मान लेते हैं सबसे पहले दो लाख रुपए की, दो लाख रुपए कैपिटल हंड्रेड एकड़ लैंड पे लगा करके मैंने छोड़ दिया, एक भी लेबर नहीं है मेरे पास अभी, तो क्या होगा, टोटल प्रोडक्शन जीरो होगा, क्योंकि लेबर लगा ही नहीं है तो प्रोडक्शन होगा ही नहीं, और जाहिर सी बात है मार्जिनल भी जीरो होगा। और अगर आपने टोटल कॉस्ट, मार्जिनल कॉस्ट ये सब पढ़ा हो तो मार्जिनल आपको पता होगी कि फर्स्ट यूनिट की मार्जिनल हमेशा डैश या जीरो नहीं डैश होती है, पता है ना, ये पता है। अब मैंने एक लेबर हायर किया तो मैं देखने को क्या मिल रहा है कि मेरा टोटल प्रोडक्शन फोर्टी हुआ और मेरा सीमांत भौतिक उत्पादन या एमपीपी मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट फोर्टी हो गया, क्योंकि इसके ऊपर कोई नंबर है नहीं तो इस वजह से फोर्टी है। अब ध्यान से समझना, सेकंड लेबर जब मैंने हायर किया तो टोटल प्रोडक्शन फोर्टी से बढ़ करके नाइन्टी पहुंच गया और मेरा जो मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट है एमपीपी जो है वो फिफ्टी हो गया। बहुत सारे बच्चे एमपीपी ही नहीं निकाल पा रहे, तो मैं यहाँ पे बहुत ईजी लैंग्वेज में बता दे रहा हूँ। जिसके सामने की एमपीपी आपको निकालनी होती है उसके सामने की टीपीपी से उसके ऊपर वाली टीपीपी को माइनस कर दो। एग्जाम्पल के तौर पे समझ लो ध्यान से, जैसे मुझे इसके सामने की एमपीपी निकालनी है, इसके सामने, तो मैं इसके सामने क्या है मेरा टीपीपी नाइन्टी है, नाइन्टी में से फोर्टी को माइनस करो कितना बचेगा फिफ्टी, ठीक है। अब मुझे इसके सामने की निकालनी है तो वन फिफ्टी में से नाइन्टी को माइनस करो कितना हो जाएगा सिक्सटी। बात समझ में आ गई? और अगर फॉर्मूला याद करना है तो फॉर्मूला भी याद कर लो, बता दे रहा हूँ, ध्यान से समझना। MPP is equal to TPP, MPP N is equal to TPP N minus TPP N minus one, ये होता है फॉर्मूला। बट जो मैंने पिछला मेथड बताया वो ज़्यादा ईजी है, तुरंत निकाल ले जाओगे, ठीक है। अगला, अब मैं जब दूसरा लेबर हायर करता हूँ तो मुझे देखने को मिलता है कि मुझे नाइन्टी हो गए, मेरा प्रोडक्शन कितना हो गया नाइन्टी हो गया टोटल, और फिर मार्जिनल एमपीपी कितना हो गया फिफ्टी। फिर तीसरा मैंने हायर किया तो डेढ़ सौ हो गया, फोर्थ हायर किया टू टेन हो गया, फिफ्थ हायर किया two sixty, six, three hundred, three thirty, three fifty, three sixty, three sixty. बात समझ में आ गई? और इसी तरीके से मैं देखता हूं कि मेरा जो मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन है पहले फोर्टी था, फिर फिफ्टी हुआ, फिर सिक्सटी हुआ, फिर सिक्सटी हो गया, ठीक है, फिर फिफ्टी हुआ, फिर थर्टी, फोर्टी, फिर थर्टी, ट्वेंटी, टेन, जीरो। अब ध्यान से समझना, जो वहां स्टेटमेंट तुमने पढ़ी थी, दो स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट पढ़ी थी ना, एक टीपीपी के बेस पे पढ़ी थी और एक एमपीपी के बेस पे पढ़ी थी, पढ़ी थी कि नहीं पढ़ी थी? टीपीपी वाला कहता है कि पहले इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होगा, फिर कांस्टेंट रेट से इंक्रीज होगा, फिर डिमिनिशिंग रेट से इंक्रीज होगा, यही बोल रहा था ना। और एमपीपी वाला कह रहा था कि पहले इंक्रीज होगा, फिर कांस्टेंट रहेगा और फिर गिर जाएगा, डाउन होता जाएगा, डिमिनिशिंग होता जाएगा। बात समझ में आ गई? यहां ध्यान से देखो, टोटल प्रोडक्शन तुमको बढ़ता हुआ ही दिखेगा, टोटल प्रोडक्शन तुम्हें बढ़ता हुआ ही दिखेगा। लेकिन अब तुम ये कहोगे कि सर टोटल प्रोडक्शन बढ़ तो रहा है, लेकिन आप जो ये बोल रहे थे कि पहले बढ़ते हुए दर से बढ़ेगा या इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होगा फिर कांस्टेंट रेट से, बताता हूं ध्यान से समझो। एक बात बताओ, इसको अगर मैं तोड़ के देखूं 40 से 90 हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? कितने का चेंजेस आया? 40 से सीधा 90, 50 का चेंज आया। 90 से सीधा 150 हो गया, 60 का चेंज आया। देखा जाए तो यहां से यहां तक बढ़ा, बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? टोटल टीपीपी पहले इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हुआ, फिर कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हुआ 60 टू 60, और फिर डिमिनिशिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। भले ही एमपीपी गिर रही है लेकिन ये तो बढ़ रहा है ना, देखो 260, 300, 350, 360 बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब एमपीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो डेफिनेशन पड़ी थी उसको देखो। एमपीपी कहती थी कि पहले इंक्रीजिंग रेट, पहले इंक्रीज होगा, तो भाई इंक्रीज हुआ 40, 50, 60, सब में 10 प्लस हुआ कि नहीं हुआ? फिर कांस्टेंट हुआ 60 60 बराबर, यानी कि जीरो का डिफरेंस रहा। फिर गिरने लगा, देखो 50, 40, 10, 40, 30, 20, सब में 10 का गैप होने लगा, माइनस टेन होने लगा। एमपीपी वाली डेफिनेशन याद आ रही है? नहीं याद आ रही है तो फिर से पीछे लेके जा रहा हूं, दिखा रहा हूं, ध्यान से सुन लो। ये रही एमपीपी वाली definition. If we keep other factor as constant and increase only one factor of production, the marginal physical production first increase, then remains constant, then finally diminishes. ठीक है, अब आओ फिर से इस पे देखो क्या है यहां पर, first increase then constant then diminishes, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? और आईआर कह रहा था कि पहले इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होगा, तो भाई देखो इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, आईआर, सीआर और डीआर का मतलब है, आईआर का मतलब इंक्रीजिंग रेट, यहां मेंशन कर रखा है कांस्टेंट रेट और डिमिनिशिंग रेट। यहां पर ये इंक्रीजिंग रेट से बढ़ा, फिर इसकी रेट थोड़ी धीमी हो गई बढ़ने की, क्यों, कैसे देखोगे भाई, 40 और 50 के बीच में 50 का गैप है, अब 50 से ज्यादा का गैप यहां होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ। कैसे? 50 से इसके बीच में अगर आप गैप देखो तो यहां पर 60 और 60 के 60 60 का गैप है, और भाई ये जो गैप देख रहे हो ना, ये यही है, टीपीपी के बीच में जो भी डिफरेंस होता है वही एमपीपी होता है, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि इसको पढ़ लो। टीपीपी के बीच में जो गैप होता है वही एमपीपी है। मैंने क्या बोला था, 90 और 40 के बीच में जो गैप है वही 50 है, वही एमपीपी भी है, समझ गए? तो इसकी जो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग रेट है ना वो एक्चुअली में एमपीपी ही है, एमपीपी ही तो बता रही है कितने रेट से बढ़ रहा है। ठीक है, बात समझ में आ गई? तो आपको देखने को मिला कि जब हम लेबर की एक एक यूनिट बढ़ाते जाते हैं और 10 तक जाते हैं तो हमें देखने को मिलता है हमारा टोटल प्रोडक्शन बढ़ता तो है, लेकिन उसकी बढ़ने की जो रेट होती है वो अलग-अलग स्टेज में होती है। पहली स्टेज होती है आईआर की, दूसरी सीआर की और तीसरी डीआर की। और अगर हम एमपीपी को बेस मान के चलें तो एमपीपी देखने को मिलता है कि पहले बढ़ेगा, फिर कांस्टेंट होगा और फिर गिरने लगेगा। अब अगर आप, मैं आपको एक क्वेश्चन पूछूं, अगर मैं यहां 11 यूनिट कर दूं, 11th labour को हायर कर लूं, अब क्या होगा? हो स-, अब क्या होगा मैं सिंपल बताता हूं। यहां जीरो पहुंच चुका है ना, अब होगा ये कि मेरा प्रोडक्शन गिर के 240 हो जाएगा। अगर मैं एक, एक स्टिमुलस पॉइंट के बाद भी लेबर हायर करता जा रहा हूं तो मेरा प्रोडक्शन, टोटल प्रोडक्शन देखो यहां 360 360 हो गया ना बैलेंस, अब इसके बाद ही गिरना ही स्टार्ट हो जाएगा, इसके बाद इंक्रीजमेंट नहीं देखने को मिलेगी। ठीक है, उसका रीजन आगे पता करते हैं।
Reason behind the implementation of the law, ठीक है, क्या रीजन है सर कि अगर मैं 11 यूनिट हायर कर ले रहा हूं लेबर की तो 11th यूनिट जो हायर कर रहा हूं उस पर 360 के बजाय वो 340 क्यों होगा? अभी मैंने पूछा, देखो the only reason behind the implementation of this rule और law is absence of complete substitutability of means, और मींस यानी कि factor of production. The only reason behind the implementation of this rule is absence of completely substitute. Simple सी बात है, completely substitute of the factor of production. That is, factor of production cannot be completely replaced by each other. अब आप कहोगे सर ये क्या है, थोड़ा इजी लैंग्वेज कर दीजिए। देखो भाई, मैंने कहा कि टोटल प्रोडक्शन 11th वाला लेबर हायर करोगे तो अब 360 ना होकर के हो सकता है 350 या 340, कुछ भी हो सकता है। अब ऐसा क्यों होगा? इसके पीछे का रीजन ये है, इस सिद्धांत को, इस प्रिंसिपल को पहले पढ़ने से पहले मैंने क्या बोला था, अदर फैक्टर्स क्या होंगे? अदर फैक्टर आपने क्या मान के रखा है? कांस्टेंट मान के रखा है। क्यों भाई? उसमें कोई चेंज नहीं कर रहे हो, सिर्फ एक में चेंज करते जा रहे हो। अल्टीमेटली आप कर क्या रहे हो? आप अपनी कैपिटल की जो कमी है, डिफिशियंसी है, उसको लेबर से पूरा कर रहे हो। कोशिश ये कर रहे हो कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं मशीनरी हायर कर पाऊं, तो मैं लेबर लगा, ज़्यादा लेबर लगा के काम करवा लूंगा। लेकिन तुमको एक बात नहीं पता है कि पूरे वर्ल्ड में कोई भी ऐसी गुड्स नहीं होती है जो किसी की परफेक्टली सब्स्टिट्यूट हो। समझ में आया कि नहीं? तो अगर तुम अपनी कैपिटल को लेबर से सब्स्टिट्यूट करोगे तो एक लिमिटेड टाइम पीरियड तक ही उसको सब्स्टिट्यूट कर पाओगे। उसके बाद एक पॉइंट ऐसा होगा जिसके बाद तुम ऐसा करना तुम्हारे लिए मुश्किल होने लगेगा। और ये वही पॉइंट है जब आपका प्रोडक्शन 360 है। इसके बाद अगर तुमने प्रयास किया या तुमने एफर्ट डाला कि नहीं नहीं 11th वाले नंबर को बुलाओ लेबर को, उससे काम करवाएंगे, अब 360 से आगे जाएगा, आगे नहीं जाएगा, गिर करके 340 हो जाएगा। बात समझ में आ गई? इसके पीछे का सिर्फ एकमात्र रीजन है, जो प्रोडक्शन फैक्टर होते हैं ये किस, कोई भी प्रोडक्शन फैक्टर किसी भी दूसरे प्रोडक्शन फैक्टर से परफेक्टली सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता। अगर आप ये कहो कि प्रोडक्शन प्रोसेस में बिना लेबर के ही काम चला लें, कैपिटल लगा लगा के नहीं चला पाओगे, बिना एंटरप्रेन्योर के ही काम चलाने नहीं चला पाओगे, बिना कैपिटल के ही काम चलाने नहीं चला पाओगे, बिना लैंड के ही काम चलाने नहीं चला पाओगे, चला ही नहीं सकते। और यही एकमात्र रीजन है कि law of diminishing return applicable हो जाता है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो आप लोगों को बतानी है, ध्यान से समझना, इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आईआर और सीआर ये दोनों मिलना बस अनफॉर्चुनेटली मिल गया तो मिल गया, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है, कंपल्शन नहीं है कि आईआर मिलेगा ही मिलेगा और सीआर मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन डीआर जो है ये मिलना कंपलसरी है। मतलब हो सकता है आप पहली यूनिट का जैसा लेबर हायर करें, आपका प्रोडक्शन गिरना ही स्टार्ट हो जाए। पहली यूनिट, पहले वाली यूनिट पे 40 रहा, सेकंड वाली हायर किए तो ये 90 ना होकर के 30 हो जाए। यानी डीआर जो है ये मिलेगा ही मिलेगा। आप इसे सब्सटीट्यूट कर सकते हो। हो सकता है जैसे मैं अगर कहूँ कि डीआर मुझे मिला है कब, मुझे डीआर मिला है टेंथ पे, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है भाई? या यूँ कहें कि डीआर जो मिल, मिल रहा है मुझे वो टेंथ यूनिट से मैं मान के चल रहा हूँ कि अगर मैंने इलेवंथ हायर किया तो डीआर मिलने लगेगा, सिक्सटी हो जाएगा। लेकिन वैसे तो मुझे डीआर मिल रहा है फिफ्थ यूनिट से, लेकिन फिफ्थ यूनिट से कैसे मिल रहा है, ध्यान से देखो फिफ्थ यूनिट से कैसे मिल रहा है। सिक्सटी के बाद प्रोडक्शन गिरता ही जा रहा है, गिरता ही जा रहा है ना, तो डीआर ही तो है ये, तो डीआर कंपलसरी ये मिलेगा ही मिलेगा। इसको आप बस इतना कर सकते हो कि आपको फिफ्थ यूनिट से ना मिल करके सेवन्थ से मिल जाए, सेवन्थ से ना मिले तो टेंथ से मिल जाए। वो आप अपने क्या कर सकते हो, लेबर्स और इन पे ज़्यादा फोकस रखोगे, अच्छे लेबर हायर करोगे तो हो सकता है इसको आप टाल सकते हो, लेकिन इसे आप खत्म नहीं कर सकते। और यही एकमात्र रीज़न है कि इस लॉ का नाम रिटर्न तीनों मिलते हैं, लेकिन नाम लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न, यहाँ पर डिमिनिशिंग रिटर्न इसी वजह से इसका नाम पड़ा है, क्योंकि आप इसे खत्म नहीं कर सकते, आप इसे बस टाल सकते हो कि भाई फर्स्ट फोर फिफ्थ यूनिट से ना मिल करके एट्थ वाली यूनिट से मिलो, यानी कि एट्थ तक मैं लेबर जब तक हायर करूँ मेरा प्रोडक्शन खूब अच्छे रेट से बढ़ता ही रहे। लेकिन सी आर और I R जरूरी नहीं है कि मिले, हो सकता है मिले, हो सकता है ना मिले। बात समझ में आ गई? आई होप कि पूरा लेक्चर आपको ईजी लैंग्वेज में समझ में आया। अगर नहीं आया तो बताना नेक्स्ट वाले में कहाँ प्रॉब्लम हुई थी, मैं इसको फिर से आपको उतने शॉर्ट बना करके आपको समझा दूंगा। इट्स ओके, समझ में आ गया सब कुछ? तो आपको रीजन समझ में आ गई। आई होप कि पूरा वीडियो आपको समझ में आया। और अगला टॉपिक हमारा रहेगा रिटर्न टू स्केल। सेकंड जो लॉ है आपका, सेकंड जो लॉ है उसे हम पढ़ाएंगे law of return to scale. मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much guys, God bless you all.